जय माता दी। vaishno devi से जुड़ी हर लेटेस्ट जानकारी जानने के लिए सब्सक्राइब करें Devotional Point और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ।
जय माता दी। डिवोशन पर आप भक्तों का एक बार फिर से नई और ताज़ी वीडियो में हार्दिक स्वागत करता है। अगर आप भक्त भी श्री माता vaishno devi yatra पर दिसंबर महीने में आ रहे हैं तो आपको जानना ज़रूरी है कि यात्रा पर भीड़ कैसी बनी हुई है, मौसम कैसा बना हुआ है इस समय यात्रा पर, कितने भक्त प्रतिदिन यात्रा करने के लिए आ रहे हैं और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर आप भक्त ट्रेन से या बस से आते हैं कटरा या फिर जम्मू, तो आप भक्तों को क्या कोरोना टेस्ट दिखाना अनिवार्य होगा, क्या कुछ इस समय नियम चल रहे हैं कोरोना को लेकर, ऐसी सभी जानकारी मैं आप भक्तों को वीडियो में देने वाला हूँ। अगर आप भक्तों को वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को बाकी भक्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, जिससे कि सभी भक्त यात्रा पर आने से पहले ही संपूर्ण जानकारी जान सके और जागरूक हो सके। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, जो नज़ारा आप भक्त देख पा रहे हैं ये कटरा रेलवे स्टेशन का ही नज़ारा है। भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, इस समय भीड़ बहुत ज़्यादा बनी हुई है यात्रा पर। प्रतिदिन लगभग कटरा में 40 से पचास हज़ार, साठ हज़ार तक भक्त रोज पहुँच रहे हैं। आप भक्तों को ये याद दिला देना चाहता हूँ, इस समय कोरोना को लेकर तो बहुत सख्त नियम नहीं है। हालांकि जैसे ही भीड़ बढ़ती है तो श्राइन बोर्ड साथ ही जम्मू कश्मीर प्रशासन भी सख्त हो जाता है। तो ऐसे में आप अपने साथ जो वैक्सीन की रिपोर्ट है वो मोबाइल में डाउनलोड कर कर ले जा सकते हैं। पूछे जाने पर आपको दिखाना अनिवार्य होगा, आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। हालांकि आप भक्तों को कोई भी कोरोना टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ये भी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, तो आपको परेशान होने की यहाँ पर कोई भी आवश्यकता नहीं है। आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, जो भी भक्त माता रानी की पवित्र यात्रा पर आ रहे हैं उन सभी को आर एफ I D card लेना अनिवार्य होगा। आर एफ I D card किसी भी भक्त को ऑनलाइन माध्यम से यानी कि ऑनलाइन बुकिंग माध्यम से नहीं मिल सकता है। आप भक्तों ने अगर ऑनलाइन यात्रा पर्ची कर भी ली है तब भी आप भक्तों को कटरा में ही आना होगा। कटरा में आने के बाद आप भक्तों को खुद से लाइन में लगकर आर एफ I D card लेना होगा। पहले ये प्रक्रिया हुआ करती थी कि अगर आपने ऑनलाइन यात्रा पर्ची ले ली है तो आपको कोई भी लाइन में लगने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट यात्रा कर सकते हैं। अब आर एफ I D card लागू हो गया है, उसके लिए कोई भी ऐसी प्रक्रिया नहीं है। आप भक्तों को खुद से लाइन में लगकर कटरा में, कटरा बस स्टैंड पे, कटरा रेलवे स्टेशन पे आपको यहाँ पर आर एफ I D card मिल जाएगा। मौसम की अगर बात करें तो माता रानी की पवित्र यात्रा पर कभी भी बारिश हो सकती है और अनुमान यही जताया जाता है कि जब भी बारिश होती है दिसंबर महीने में या जनवरी महीने में, उसके तुरंत बाद ही Snowfall भी देखने को मिलती है। तो माना जा सकता है आने वाले दस दिन के अंदर, कभी भी पंद्रह दिन के अंदर Snowfall हमें देखने के लिए मिल सकती है। वहीं ताज़ा नज़ारा आप कटरा चौक का देख सकते हैं। अगर आप भक्त माता रानी की पवित्र यात्रा पर आ रहे हैं, एक चीज़ का खास ख्याल रखें कि यात्रा पर बहुत ज़्यादा ठंड होने वाली है। अगर आप भक्त इस समय यानी कि दिसंबर महीने में यात्रा पर जा रहे हैं, ना तो आपको कोई रुकने की बुकिंग मिलने वाली है, ना ही आप भक्तों को डोरमेट्री या रूम की कोई बुकिंग मिलने वाली है। हेलीकॉप्टर से लेकर बैटरी कार तक की सभी बुकिंग पहले ही फुल हो चुकी है। ऐसे में मेरा आप भक्तों से अनुरोध रहेगा, अगर आप भक्त कटरा से चलकर माता रानी की पवित्र यात्रा पर जा भी रहे हैं तो आप अपनी यात्रा रात को बारह एक बजे शुरू करें या फिर सुबह चार पाँच बजे।
जिससे कि सेम डे ही आप भवन या भैरव बाबा के दर्शन करके रिटर्न कटरा आ सकते हैं। इससे सबसे बड़ा फायदा आप भक्तों का ये होगा कि आप भक्तों को यात्रा पर रुकना ही नहीं पड़ेगा। वहीं कटरा मार्केट में आप भारी भीड़ देख सकते हैं, इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि कितनी भीड़ इस समय यात्रा पर आ रही है। वहीं अगर आप भक्तों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को बाकी भक्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आप यात्रा करने कब जा रहे हैं आप ये भी हमें कमेंट में बताना ना भूलें। अगर आप भक्तों को पहले ही दर्शन हो चुके हैं तो आप हमें अपना अनुभव भी कमेंट में शेयर कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। वहीं माता रानी की पवित्र यात्रा पर अगर हम आगे बढ़ते हैं बाणगंगा मार्ग से तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी भीड़ बनी हुई है। सबसे बड़ी बात मैं आप भक्तों को यहाँ पर ये बता देना चाहता हूँ, अगर आप भक्त रात में या फिर सुबह में अर्ली इन द मॉर्निंग यात्रा शुरू करते हैं तो सबसे बड़ा फायदा भक्तों का ये होता है कि आपको भीड़ ना के बराबर मिलती है। आप देख सकते हैं लगभग ये सुबह रात का नज़ारा है। यहाँ पर जो भी भक्त रात में या फिर सुबह में अपनी यात्रा शुरू करते हैं उन्हें यात्रा पर ना के बराबर भीड़ देखने को मिलती है। ये काफ़ी अच्छी बात होती है। ऐसे में कहीं ना कहीं आप भक्त यात्रा भी काफ़ी जल्दी कर पाते हैं। अगर आप भक्त यात्रा पर जाते हैं, आप भक्तों को ये सोचना होगा कि यात्रा पर रुकने की कोई भी व्यवस्था नहीं है। बैटरी कार से लेकर हेलीकॉप्टर की सभी बुकिंग पहले ही फुल हो चुकी है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आप भक्तों को सोचने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। वहीं अर्धकुंवारी मंदिर परिसर में भी आप भारी भीड़ देख सकते हैं। ये भीड़ तब बनी हुई है जबकि दिसंबर का पहला हफ्ता ही अभी शुरू हो रहा है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि दिसंबर के आखिरी हफ्ते तक ये भीड़ कितनी ज़्यादा होगी। अगर अभी अर्धकुंवारी मंदिर परिसर में दर्शन की बात करी जाए तो आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, अर्धकुंवारी गुफा में अगर आप दर्शन करना चाहते हैं तो इस समय एक से डेढ़ दिन दो दिन तक की भी यहाँ पर वेटिंग देखी जा सकती है। यहाँ पर मेरा भक्तों से ये अनुरोध रहेगा, अगर आप गुफा में दर्शन करना चाहते हैं अर्धकुंवारी में तो आप भक्त यहाँ पर आके अपनी पर्ची लेके भवन की ओर रवाना हो सकते हैं। भैरव बाबा के दर्शन करके जब आप रिटर्न आएंगे तो आप अर्धकुंवारी गुफा में दर्शन कर सकते हैं, तब तक आपका नंबर आ भी जाएगा। वहीं अगर हम पवित्र भवन की बात करें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो दुर्गा भवन है, जो कि नया भवन है, लगभग बन के काफ़ी हद तक तैयार हो रहा है। ये काफ़ी अच्छी बात है। हालांकि अभी यहाँ पर ये अनुमान जताना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है कि क्या ये भवन दिसंबर आखिरी तक बन के शुरू हो जाएगा। अभी इस पर कुछ भी कहना काफ़ी ज़्यादा कठिन है। वहीं अगर हम स्काई वॉक की बात करें तो स्काई वॉक का भी काम काफ़ी हद तक शुरू हो चुका है। आप भक्तों को यही बता देना चाहता हूं कि स्काई वॉक का भी काम मुझे मुश्किल ही लग पा रहा है कि दिसंबर में पूरा हो पाएगा। हालांकि श्राइन बोर्ड अपने स्तर पर पूरी तरीके से प्रयास कर रहा है कि जल्द से जल्द भक्तों को दुर्गा भवन और स्काई वॉक की सुविधाएं दे पाए। माता रानी के प्यारे भवन की वीडियो देखकर आप भक्तों को कैसा लग रहा है? अगर आप भक्तों को वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को बाकी भक्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आप यात्रा पर कब जा रहे हैं ये भी हमें बताना ना भूलें। माता रानी की पवित्र यात्रा पर आने वाले भक्तों को सभी को मैं जय माता दी कहना चाहता हूँ। आप भक्तों की यात्रा सफल हो। अगर आप चाहते हैं रोजाना ताज़ा तस्वीरें पिंडी रूपी दर्शन प्राप्त करना तो आप हमें Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही आपकी स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।